दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 2024 में कर्क राशि वालों के लिए कौन सी वह बड़ी भविष्यवाणी है जो सत्य साबित होकर रहेंगी। 2024 कैंसर साइन, कर्क राशि 2024, 11 महत्वपूर्ण भविष्यवाणी, 11 महत्वपूर्ण बातें, 11 महत्वपूर्ण ऐसी स्थितियां जो आपके साथ सत्य साबित होकर रहेंगी। अगर आप उन परिस्थितियों में हैं तो निश्चित ही जो मैं कहूंगा वो आपके साथ होकर के ही रहेगा। आइए जानते हैं क्या वो स्थिति है, कौन सी वह भविष्यवाणी है जो आपके साथ सत्य साबित होकर के ही रहेंगी। वैसे तो ये सामान्य राशिफल है, लेकिन हमने आपको पहले राशिफल दिया करियर, हेल्थ इत्यादि का, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार का सब कुछ बताया। उसमें लव राशिफल भी दिया हमारे दूसरे चैनल पर, जिस पे आपको पूरा विस्तार से आपकी love life, married life, relationship के बारे में, प्रत्येक रिलेशनशिप के बारे में बताया। और अब ये है महत्वपूर्ण, क्योंकि ये आपके लिए स्पेशल सरप्राइज है, एक स्पेशल वीडियो जो साल में एक बार मिलता है और ये वीडियो आपके साथ सत्य साबित होकर के ही रहता है। मैं आपको जो बताता हूं वो आपके साथ सत्य साबित जरूर होता है, लेकिन पूरा विस्तार से देखिएगा और एक एक बात आपके साथ सत्य साबित होकर रहेगी। ये बात आप यकीन से मैं कह सकता हूं कि ये 11 भविष्यवाणी आपके साथ सत्य साबित जरूर होंगी। बस आपको इसे अपनी जो कुछ बातें हैं जो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आपको इसे मून साइन के अनुसार देखना है, कुंडली वाली राशि के अनुसार देखना है, उसी के अनुसार इस भविष्यवाणी को देखें। अगर आपको राशि अपनी नहीं पता है, चंद्र राशि, तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि भविष्यवाणी क्या है और क्या आपके लाइफ में होने ही वाला है। तो पहली भविष्यवाणी है कि आपके विवाह के योग इस वर्ष निम्न स्तर के रहेंगे। ऐसे निम्न स्तर के विवाह के योग रहेंगे कि आपके अगर शादी कहीं बात चल, अभी तक जैसे मान लीजिए आपके विवाह की स्थिति बनी नहीं रही थी, दूर दूर तक रिश्ते आ ही नहीं रहे थे, तो अब रिश्ते तो आएंगे लेकिन विवाह हो नहीं पाएगा। सगाई हो जाए या सगाई की डेट फिक्स हो जाए वो, लेकिन हो ही ना पाए, विवाह हो नहीं पाए, कहीं ना कहीं टलता हुआ नजर आए। और कई लोगों की विवाह टूटने के भी चांस हैं कि किसी ना किसी कारण से विवाह टूट जाए, ये नौबत भी आ सकती है। लेकिन ज़्यादा संभावना ये है कि शादी की डेट जो है वो डिले होगी और 2024 में विवाह नहीं हो पाएगा। दूसरी भविष्यवाणी है कि अप्रैल, और ये जो पहली भविष्यवाणी आपके साथ में सत्य साबित और ज़्यादा प्रबल योग तब बन जाएंगे जब आपकी राहु की महादशा या नवम, पंचम या एकादश में राहु विराजमान है, तो आपके साथ में जरूर होगा कुंडली में।
उसके साथ साथ अब बात करते हैं दूसरी भविष्यवाणी। दूसरी भविष्यवाणी है कि आप किसी गलत व्यक्ति से प्यार कर बैठेंगे, किसी बहुत ही गलत व्यक्ति से जो आपको बर्बाद कर देगा। और ये आपके साथ में ज़्यादातर स्थितियां हैं कि जनवरी फरवरी या फिर आप जुलाई नवंबर के आसपास में, जुलाई में या नवंबर में ऐसे प्यार में पड़ेंगे जो आपकी लाइफ बर्बाद कर देगा। जनवरी फरवरी में ज़्यादा चांस है जिसमें आप खुद ही अपनी जिद की वजह से उसके पीछे पड़ जाएं और वो आपको बर्बाद कर दे। आप ऐसे गलत व्यक्ति के प्यार में पगला जाएंगे, सुध-बुध खो बैठेंगे, जहां आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा। तो ये दूसरी भविष्यवाणी होगी। अब बात करते हैं तीसरी भविष्यवाणी की। तीसरी भविष्यवाणी है कि आपको अप्रैल के महीने में सरकारी जॉब मिल जाएगी। अगर आपकी कुंडली में सूर्य की या शनि की महादशा चल रही है और सूर्य की स्थिति अच्छी है, शनि की स्थिति अच्छी है, तो आपको सरकारी जॉब मिल जाएगी अप्रैल के महीने में। चौथी भविष्यवाणी है, कंफ्यूज बहुत रहेंगे, कंफ्यूजन बहुत होगा और गलत निर्णय बहुत लेंगे, बहुत सारी गलती करेंगे इस वर्ष में। तो कंफ्यूजन, नेगेटिविटी, गलत निर्णय और डर, ये सब चीज़ें आपको परेशान कर सकती हैं, करेंगी ही करेंगी, इससे तो बच ही नहीं सकते हैं। पांचवी भविष्यवाणी है, आपको प्रमोशन में बाधा उत्पन्न होते हुए आप देखेंगे, प्रमोशन अटकता हुआ देखेंगे। आपका प्रमोशन होने ही वाला था लेकिन किसी वजह से रुक गया, तो प्रमोशन में बहुत ज़्यादा अटकने लगेंगी और आपकी अच्छी खासी करियर की स्थिति खराब कर देगा अगर प्रमोशन के भरोसे हैं। तो प्रमोशन से ज़्यादा उम्मीद मत कीजिएगा, किसी भी तरीके से प्रमोशन से सपने मत सजाइएगा, ये आपको कष्टदायी हो सकते हैं। अब बात करते हैं छठी भविष्यवाणी है कि मैरिड लाइफ में फैमिली प्रॉब्लम इतनी बढ़ेगी कि फैमिली की वजह से आप दोनों को अलग होना पड़ सकता है, ये नौबत भी आ सकती है। अगर आपकी कुंडली में राहु की महादशा चल रही है, शनि की महादशा अंतर्दशा चल रही है, तो ऐसा जरूर होगा। और ये विशेष रूप से जो योग बन रहे हैं मार्च में या नवंबर में होने की ज़्यादा संभावना है। अब बात कर लेते हैं सातवीं भविष्यवाणी की। सातवीं भविष्यवाणी है, सिनेमा के क्षेत्र में अगर आप कार्य करते हैं, सिनेमा के क्षेत्र में आपको मई के महीने में अगर शुक्र आपकी कुंडली में अच्छा है और सिनेमा के क्षेत्र में है और शुक्र की महादशा अंतर्दशा भी चल रही है आपकी कुंडली में, तो मई के महीने में कोई ऐसा प्रोजेक्ट आपके हाथ लगेगा जो आपकी लाइफ बना देगा, आपका करियर बना देगा, जो आपको बहुत ऊंचाइयों पर ले जाएगा, आपके एक अलग ही आपको ब्रांड बना देगा। अपने एंटरटेनमेंट के क्षेत्र में आप बहुत ही खास बन जाएंगे, स्पेशल बन जाएंगे, लोगों की बहुत नज़रों में आ जाएंगे, एक अच्छा आपके लिए ये करियर बनाने की स्थिति मई का महीना एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, एक अच्छा अवसर आपको मिलने वाला है। अगर मई के महीने में आपको कोई मूवी मिलती है, उस मूवी को, उस रोल को छोटा समझ करके इग्नोर मत कीजिएगा। अगर आप बहुत बड़े सुपरस्टार हैं भी, बहुत कुछ नाम कमा भी लिया है, बहुत अच्छा करियर बन भी गया है, तब भी किसी चीज़ को छोटा समझ करके मत जाने दीजिएगा। मई में ऐसा अवसर आपको मिलेगा जो आपको और ऊंचाइयां देने वाला है और सबसे ज़्यादा प्रशंसा लोगों की मिलेगी। अब बात कर लेते हैं आठवीं भविष्यवाणी की। आठवीं भविष्यवाणी है Love Life में, ये Love Life कहें या फिर प्यार में कहें, किसी भी तरीके से एक ही व्यक्ति से बार बार धोखा खाएंगे, एक ही व्यक्ति से बार बार धोखा खाएंगे, बार बार वो चीट करेगा और आप उसे माफ करते रहेंगे। ऐसे होगा बार बार एक ही व्यक्ति से अत्याचार, एक ही व्यक्ति आपको धोखा देगा, आपका पार्टनर। नौवीं भविष्यवाणी है जून के महीने में मकान का सपना पूरा हो या वाहन का सपना पूरा हो या कोई बहुत बड़ी खुशखबरी हो या बहुत बड़ा कोई सपना पूरा हो जाए, अगर आपकी कुंडली में शनि की महादशा चल रही है तब ऐसा जरूर होगा। अब बात कर लेते हैं दसवीं भविष्यवाणी की। दसवीं भविष्यवाणी आपके लिए वैसे तो ये पूरे साल ही मानी जाएगी, लेकिन इस दसवीं भविष्यवाणी का सबसे ज्यादा प्रभाव मार्च, नवंबर, अक्टूबर में दिखाई देगा। राजनीति के क्षेत्र में आपका करियर बनने से पहले ही बिगड़ जाएगा या अच्छे खासे करियर बना चुके हैं राजनीति में तो आपके कुछ फुल स्टॉप लग जाए आपके करियर पे, मतलब करियर बर्बाद हो जाए, करियर खत्म हो जाए, या फिर आपको बहुत बड़ा राजनीतिक नुकसान आपके करियर के, मतलब आपके राजनीतिक करियर में सबसे बड़ा नुकसान आपको इन महीनों में होगा। और इसमें अगर राहु की महादशा है, राहु की महादशा में शनि का अंतर है और प्रत्यंतर सूर्य का चल रहा है तो ऐसा जरूर होगा आपकी कुंडली में। अब बात करते हैं ग्यारहवीं भविष्यवाणी की। ग्यारहवीं भविष्यवाणी है आपकी कि अगर आप चाहें ना चाहें, या तो मजबूरी में या फिर किसी भी तरीके से समझ लीजिए, लेकिन आपका एक्स्ट्रा फेयर जरूर बनेगा। और एक्स्ट्रा फेयर बनना ज़्यादातर लोगों की तो मजबूरी होगी और कई लोगों की ज़रूरत होगी। तो ये स्थिति आपका हो सकता है कि अगस्त या सितंबर में आपका एक्स्ट्रा फेयर जरूर बन जाए। तो ये रहेंगी ग्यारह भविष्यवाणी जो आपके साथ सत्य साबित होकर रहेंगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और अगर आप फुल अपना लव राशिफल, फुल अपना करियर राशिफल का वीडियो देखना चाहते हैं तो पिन कमेंट चेक करें, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, अथवा वीडियो लिस्ट में जाकर के, या हमारी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है राशिफल 2024 की, उसमें जाकर के अपना राशिफल देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।